गरीबों का उत्थान और गरीबों की लड़ाई तो हम लोग खुद लड़ते हैं। हम लोग तो चाहते हैं कि आप लोग आए, आप लोग के साथ मिलकर आपकी लड़ाई और आपके अधिकारों की हम लोग बात करें।
तो क्या अब ये माना जाए कि आज से जैसा उनकी तरफ से था कि वो नहीं चाहते कि इस मुद्दे को आगे बढ़ाया जाए, आज से युवराज सुधीर सिंह की तरफ से भी जो भी कहा सुना हुआ उसे माफ किया गया। अब आगे सर्व समाज की बातें हो, विकास की बातें हो, समाज में शांति स्थापित हो, इसकी बातें हो, जो जातीय विद्वेष फैलाने का कार्य चल रहा है, जो उनके समर्थक भी हैं जैसा कुछ थे, वो इसे आज से खत्म कर दिया जाए।
बात समाज में ना लाए, समाज बहुत आगे बढ़ चुका है, समाज में लोग पढ़े लिखे हो गए हैं, शिक्षित हो गए हैं, हर वर्ग में शिक्षा आ गया है। हम लोग बैठ के आपस में विकास करें, लोगों का काम करें, लोगों को अलग दिशा में ले जाए। जितना समाज को हम लोग काम करेंगे उतनी बेरोजगारी बेरोजगारी दूर करने की बात करें, गरीबों को उत्थान के लिए।
नमस्कार, मैं हूं कुमार मृणाल और आप देख रहे हैं Ferret Out न्यूज। विगत कुछ दिनों से बिहार की राजनीति जातीय हिंसा और जातीय विद्वेष की वजह से चर्चाओं में आ चुकी है। अमरजीत कुशवाहा जी जो जीरादेई के विधायक हैं, उनका एक स्टेटमेंट जंगल में लगे आग की तरफ फैली, जिसपे मशरक के पूर्व सांसद आदरणीय प्रभुनाथ सिंह जी के भतीजे और युवाओं में काफी चर्चित क्रिकेट और साहित्य को प्रेरित करने वाले युवराज सुधीर सिंह ने भी अपना वक्तव्य दिया और अपनी बातें रखी, जो काफी वायरल हुआ, जिसकी वजह से अलग-अलग लोगों ने अपने-अपने राय रखने शुरू कर दिए। आज हम पहुंचे हुए हैं युवराज सुधीर सिंह जी के पास ही और जानते हैं इनसे कि आखिर ये जो बात उन्होंने कही थी, जो उग्र भाषा का इस्तेमाल इन्होंने किया था, वो क्यों करना पड़ा, आगे की रणनीति क्या है और जो बातें इन्होंने कही थी उसका मतलब क्या था। आइए, सबसे पहले तो सर स्वागत है आपका।
धन्यवाद है आपका।
सर मैं आपसे जानना चाहूँगा, आपका इतिहास रहा है, आप क्रिकेट खेलते थे, जो युवा है हर वर्ग के युवा को आप खेल के प्रति प्रेरित करते थे, साहित्य प्रेमी रहे हैं, वैसे में इतना उग्र भाषा कैसे हो गया और क्या वजह रहा है इसका?
देखिए, जो हम लोग फर्स्ट बार जो उनका वीडियो देखे और वो सब बातें सुनकर जो उनकी मानसिकता थी, जो उनकी सोच थी, आप ही के चैनल पे वो इनकार भी कर रहे हैं कि मेरी ऐसी सोच नहीं आप कर रहे हैं, लेकिन हम लोग जो पहली नज़र में जो देखे, जो उनकी सोच थी, उन्होंने कहा था कि प्रणाम, कि प्रणाम करे में लाज लगेला। तो सबसे पहले उनकी सोच जो थी, उनकी सोच झलक रहा था। और मैं, आप सही बात बोले कि मैं क्रिकेट प्रेमी ही नहीं रहा हूँ, मैं क्रिकेट खिलाड़ी भी रहा हूँ। हम क्रिकेट भी साहित्य से भी जुटे लोग हैं, गंदे गानों का विरोध करके अपने सांस्कृतिक और कल्चर का भी संदेश दिए हैं। हर समाज के लोगों को हर वर्ग क्रिकेट जो होता है, एक खिलाड़ी एक जाति के नहीं होता, ग्यारहों प्लेयर अलग अलग जाति से आते हैं। हम लोग एक साथ गले में गले मिलकर, हाथ में हाथ मिलाकर खेल से संबंधित खेल खेल खेलते हैं। और लेकिन एक बिहार का वासी होने के नाते उस बयान का मैंने इसलिए विरोध किया कि उस बयान में मुझे उनकी मानसिकता झलक रही थी, मुझे गाली जैसे वर्सन लैंग्वेज का लग रहा था कि वो गाली गलौज कर के भाषण, उन्होंने कहा कि वो क्या क्या नहीं दिए अंग्रेजों को। तो मुझे लगा कि क्या क्या नहीं, मैं तो अगर अगर ऐसी कोई बात रहती तो विधायक जी सीधे बोलते कि टैक्स की बात है, लगान की बात है, ये सब बात हो सकती थी, लेकिन उन्होंने कहा क्या क्या नहीं दिया। अब क्या क्या नहीं दिए तो सबकी अपनी अपनी सोच है। उस वक्त मुझे लगा कि वो गंदे वर्सन में इस चीज को कर रहे थे और मुझे लगा कि मैं इसका विरोध करूं। मैं भी भारत और बिहार का रहने वाला हूं, लोकतांत्रिक देश से हूं और लोकतंत्र में विरोध करना जायज है। और मैंने अपना विरोध दर्ज कराया कि अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो ऐसी भावना को आप खत्म कर दीजिए।
लेकिन सर, विरोध दर्ज करना, लोकतांत्रिक मूल्यों की जिसकी आप बात कर रहे हैं, वहाँ पे किसी बात का प्रतिरोध करना ठीक है, लेकिन जीभ काटने जैसी भाषा जिसपे आजकल आप देख रहे होंगे कि हर तरफ बहुत विरोध भी हो रहा है, हालांकि एक वर्ग है जो आपके इस स्टेटमेंट का समर्थन भी कर रहा है, जो अपने स्वाभिमान और अस्मिता की बात करके कर रहे हैं, लेकिन वैसे में लोकतंत्र में जीभ काटने जैसी भाषा क्या आपको लगता है कि ठीक है?
देखिए, आप पढ़े लिखे पत्रकार हैं, मुझे जहां तक लग रहा है, और जीभ काटना भाषा मेरा मनसा ये नहीं था कि मैं हंसुली लेकर सिवान जाऊं और जाकर विधायक जी का जीभ काट दूं। जीभ काटने का मतलब जिस गंदे जबान से वैसे गंदे स्टेटमेंट दे रहे थे, जीभ काटना मुहावरा होता है। और मैंने उस गंदे जबान को त्याग करने के लिए कहा कि विधायक जी गंदे जबान को त्याग कर दीजिए, नहीं तो आपका जीभ काट लेंगे। तो जीभ काटना मुहावरा होता है। जिस तरह विधायक जी ने कहा, मैंने टैक्स के लिए कहा, तो हो सके कि मेरी भी सोच, अगर विधायक जी को लगता है कि मैंने गलत सोच लिया तो उस तरह विधायक जी भी तो गलत सोच सकते हैं कि मैंने जीभ काटने का मतलब जीभ काटने में विधायक को जा रहा हूं, अमरजीत कुशवाहा जी, अभी मेरे छोटे भाई का शादी था साल भर पहले, मेरे दरवाजे पर आए हुए थे। ऐसी बात नहीं है कि मुझे उनसे जमीनी जगह जायदाद की और एक ही विधान से हम लोग चुनाव लड़ते हैं, पक्ष विपक्ष, मैंने उनकी नीतियों का विरोध किया है, मैंने उनका विरोध नहीं किया है, व्यक्तिगत तौर पे उनकी बातों का विरोध किया है, उनकी नीतियों का विरोध किया है कि नहीं कि मुझे अमरजीत कुशवाहा से, अगर अमरजीत कुशवाहा कहते हैं कि मैंने ऐसा नहीं कहा है तो मैं उसी भगवान राम का वंशज हूं। तो भगवान राम ने रावण को सुधरने का मौका दिया था, हम लोग भी आपको सुधरने का मौका दे रहे हैं कि ऐसी बात समाज में ना लाए। समाज बहुत आगे बढ़ चुका है, समाज में लोग पढ़े लिखे हो गए हैं, शिक्षित हो गए हैं, हर वर्ग में शिक्षा आ गया है। हम लोग बैठ के आपस में विकास करें, लोगों का काम करें, लोगों को अलग दिशा में ले जाए। जितना समाज को हम लोग काम करेंगे उतनी बेरोजगारी बेरोजगारी दूर करने की बात करें, गरीबों को उत्थान के लिए कैसे बात हो, इस सब बात पे चर्चा किया जाए, ना कि ये ऐसे बातों पे चर्चा किया जाए।
बिल्कुल, मेरा अगला प्रश्न उसी से संबंधित है और मैं चाहता भी था कि जो, क्योंकि मैंने कल उनका इंटरव्यू किया था, मैंने उनसे बातें की, तो ऑफ कैमरा ऑन कैमरा वो ये स्पष्ट कहना चाह रहे थे कि जो बातें फैल रही हैं, इरादा वो नहीं था, इरादा ये था कि कुछ जो अधिकारी हैं उनका आचरण सही नहीं है, वो उसकी तुलना उनसे करना चाह रहे थे कि जो अंग्रेजों का शोषण था उससे वो उसकी तुलना करना चाह रहे थे। शायद शब्दों का हेरफेर हो गया, बात मिस, जो कंफ्यूजन था उसमें बातें दूसरी निकल गई। अब वो मेरे इंटरव्यू में भी अगर आपने देखा होगा तो उन्होंने कहा है कि उनका इरादा बिल्कुल ऐसा नहीं था।
जो समाज के, हालाँकि कुछ उनके जो हैं, जैसा कहते हैं कि चाय से ज़्यादा केतली गर्म है तो वैसे कुछ उनके लोग भी हैं जो इस बात का फ़ायदा उठा रहे हैं, समाज में एक भ्रांति फैला रहे हैं, समाज में विद्वेष फैला रहे हैं जातीय। लेकिन मैं चाहता हूँ कि आज आप भी इस बात को स्वीकार कर रहे हैं कि आगे बढ़ने का समय है, वो भी इस बात को स्वीकार कर रहे हैं कि ऐसा उन्होंने नहीं कहा। तो क्या अब ये माना जाए कि आज से जैसा उनकी तरफ़ से था कि वो नहीं चाहते कि इस मुद्दे को आगे बढ़ाया जाए, आज से युवराज सुधीर सिंह की तरफ़ से भी जो भी कहा सुना हुआ उसे माफ़ किया गया। अब आगे सर्व समाज की बातें हो, विकास की बातें हो, समाज में शांति स्थापित हो, इसकी बातें हो, जो जातीय विद्वेष फैलाने का कार्य चल रहा है, जो उनके समर्थक भी हैं, जैसा कुछ थे, वो इसे आज से खत्म कर दिया जाए।
निश्चित निश्चित मैं आपकी बातों से सहमत हूँ कि मैं भी चाहता हूँ कि समाज जातीय उन्माद से बाहर निकलकर अच्छे वर्क, अच्छे काम, शिक्षा, रोज़गार, विकास, ये सब की बातें होने चाहिए। हर समाज को लोगों को सम्मान मिलना चाहिए, हर वर्ग के लोगों को सम्मान मिलना चाहिए और मैं उस सम्मान को देता भी हूँ। मैं उन लोगों के बीच में ही रहता हूँ, उन लोगों उन लोगों के साथ भी 24 घंटा बात करता हूँ और मैं राजनीतिक रूप से भले ही निर्दलीय लड़ा हूँ, आज़ाद आज़ाद मैं हूँ, अपनी बात करने का आज़ादी रखता भी हूँ। और आपको याद होगा कि बिहार में जब गंदे गाने जब चरम पे थे तो मैंने अश्लीलता का विरोध किया था और आज 80 परसेंट अश्लील गाने अगर बंद हो गए हैं 2016-17 के पहले अगर आप यूट्यूब खोल लें तो गंदे गानों का भरमार मिलेगा। और 80 परसेंट तो कहीं ना कहीं हमारी अच्छी सोच थी। मैं हमेशा सोचता हूँ कि समाज जितना से ज़्यादा विकसित हो, आने बेरोजगार गरीबों का उत्थान हो, गरीबों की लड़ाई तो हम लोग खुद लड़ते हैं। हम लोग तो चाहते हैं कि आप लोग आए, आप लोग के साथ मिलकर आपकी लड़ाई और आपके अधिकारों की हम लोग बात करें। हम लोग तो आपसे, हम तो हम लोग तो हमेशा मित्रता का हाथ बढ़ाते हैं, लेकिन मैं उन चमचों को भी लिए एक संदेश देना चाहता हूँ कि जब आपने सुना कि आपके विधायक जी सीधा इनकार कर रहे हैं कि हमने ऐसी बात नहीं कही, तो ये चमचे लोग जो कुछ हैं वो लोग आकर जो उल्टा सीधा जो स्टेटमेंट दे रहे हैं, वो उन चमचों से विधायक जी से शिक्षा लेना चाहिए कि आपके विधायक जो इतने अच्छे हैं, जो इतना अच्छी बातों को तो चमचों लोगों को नहीं बोलना चाहिए। और आप लोग को भी और खास करके मैं अपने भी सारे समर्थकों लोगों को, अपने भी फैन को बस एक ही संदेश देना चाहता हूं कि हम लोग जातीय हिंसा को बढ़ावा ना दे, समाज के लिए अच्छा मैसेज दे। और मैं सभी समाज के लोगों से निहोरा करता हूं कि समाज पे जात पात से उठकर धर्म और न्याय की बात करें, कला और संस्कृति की बात करें, शिक्षा और विकास की बात करें।
बिल्कुल। अंतिम सवाल सर आपसे, चुनाव आने वाला है, हमें आने वाले चुनाव में युवराज सुधीर सिंह किस रूप में और किसके साथ देखने को मिलेंगे?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि मैं आपको पहले भी कहता हूँ, बड़े पिताजी पूर्व सांसद प्रभुनाथ बाबू मेरे जीवन के सबसे बड़े नेता हैं। उससे बड़ा नेता मैं ना किसी को मानता हूं, ना मानने मानने जा रहा हूं। तो मैं उनके आदर्शों पे चलता हूं और उन्हीं के आदर्शों पे चल छोटा भाई रणधीर चुनाव लड़ रहा है, तो मैं भी मेहनत करूंगा रणधीर के लिए। मुझे लगता है कि थोड़ा बड़ा मेरे स्टेटमेंट से अगर रणधीर को मेरे वक्त से नुकसान भी हो रहा है तो मैं उन्हीं समाज के लोगों से कहूंगा कि यह मेरा पर्सनल स्टेटमेंट था, न कि किसी पार्टी की तरफ से स्टेटमेंट था। और जो मैंने कहा था, जो सुना था, उस पर स्टेटमेंट दे दिया था। और मैं जिस तरह विधायक जी बोले हैं कि हम नहीं कहे हैं, तो हम भी विधायक जी के समर्थकों से कहना चाहेंगे कि अच्छे विधायक जी हैं। हम लोग भी अपने समाज के लोगों से कहेंगे कि विधायक जी विकास करते हैं, काम करते हैं, तो आप लोग भी इनके काम की सराहना करें और हम लोग भी अच्छा काम करेंगे तो विधायक जी के सारे समाज के लोग भी हमारी सराहना करेंगे और मैं रणधीर का मदद करते नजर आऊंगा।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने हमें समय दिया। तो सुना आपने, अभी हमारे साथ युवराज सुधीर सिंह थे। युवाओं में बहुत चर्चित रहते हैं, क्रिकेट हो, साहित्य हो, सबको प्रेरित करते रहते हैं। हालांकि पिछले कुछ दिनों से विवादों में थे, लेकिन जैसा कि जीरादेई के विधायक अमरजीत कुशवाहा जी ने कहा कि वो जो बात कहना चाहते थे उसका मतलब गलत निकल गया था। आज ये भी कह रहे हैं कि जो ये कहना चाह रहे थे उसे थोड़ा सा ट्विस्ट कर दिया गया। दोनों ही पक्ष का स्पष्ट ये कहना है कि समाज में शांति स्थापित होनी चाहिए, सौहार्द स्थापित होनी चाहिए और विकास की बातें होनी चाहिए। दोनों लोग तैयार भी हैं शांति और विकास की ओर बढ़ने के लिए। मेरा गुजारिश है उन लोगों से भी जो समाज में अपने अपने नेता का पक्ष रखते हुए जातीय विद्वेष फैला रहे हैं कि कृपया इससे बचें, ना इसमें आपका भविष्य है, ना इसमें देश का भविष्य है, ना इसमें समाज का भविष्य है। बहरहाल इस खबर में बस इतना ही। आप बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Ferret Out न्यूज। अगर अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब कर दें। अगर आप हमें फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक और फॉलो कर दें। बहुत बहुत धन्यवाद।